जय हिंद जवानों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे वी आर ओ ग्रेफ सेंटर में नर्सिंग असिस्टेंट की क्या Job profile होती है, life style क्या होती है, आपको salary कैसे मिलती है और salary इंक्रीजमेंट कैसे होता है आपका, और promotion होने में कितना टाइम लग जाता है। तो स्टार्ट करते हैं हम सभी इस वीडियो को। अगर हम बात करें आप सबकी ज्वाइनिंग डेट के इवनिंग में ही आप सबको लोअर टी शर्ट, शू और जो भी प्रसाधन की वस्तुएं हैं वो इशू कराई जाती हैं। अगर नहीं होता है तो आप सबका नेक्स्ट डे करा दिया जाता है। और हम यूनिफॉर्म की बात करें तो यह आप सभी की खाकी यूनिफॉर्म होती है। ये आप सबको सेकेंड डे या थर्ड डे आपका मेज़रमेंट करा दिया जाता है, जो आपको टू वीक्स या थ्री वीक्स में आप सबको मिल जाती है। और हम बात करें आप सभी की जो पोस्ट होती है वो आप सभी की एक सोल्जर की पोस्ट होती है। लाइक आप सभी आर्मी में जो ज्वाइन करते हैं उनमें एक सोल्जर की पोस्ट, सिपाही की पोस्ट होती है। तो आप सभी ओ आर एस Rank में आते हैं और आपकी सिपाही की पोस्ट होती है। ओके, बात करें डेली रूटीन की तो आप सभी को मॉर्निंग में उठना होता है चार चालीस पे। उसके बाद आप सभी का हाउस कीपिंग, आपकी रनिंग, पीटी परेड और देन उसके बाद आप सभी का लंच, ब्रेकफास्ट और बीच बीच में आपकी फॉलिंग भी होती रहती है। और बात करें आप सभी का जो वर्क होता है आपका ट्रेनिंग पीरियड में, इसमें आप सभी का मेस में भी ड्यूटी लग सकती है या आपका ऑफिस में भी हो सकता है, या मे बी आपको I am में मीन्स जो क्लिनिक टाइप में वहाँ बना है जहाँ पे आपका मेडिकल हुआ है वहाँ पे भी आपकी ड्यूटी लग सकती है, या मे बी आपको सामान भी लाने मीन्स जब आता है तो उतारने के लिए, या आपका जैसे आप सबका एग्ज़ाम होता है या जिनका एडवर्टाइजमेंट जारी हुआ है एग्ज़ाम होगा तो वहाँ पे भी आपकी ड्यूटी लग सकती है। कोई मैंडेट नहीं है आपकी ड्यूटी नेक्स्ट डे कहाँ पर लगे। तो ऐसा होता है आप सभी का ड्यूटी का पूरा रूटीन। अगर हम बात करें आप सभी का salary का, तो आप सबका जो ट्रेनिंग टाइम में salary होता है वो आपके बेसिक पे में ओनली डी ए ऐड होता है। बेसिक पे आपका अठारह हज़ार रुपये है, जिनमें आपका थर्टी एट परसेंट ऐड होकर के मिल जाता है। मीन्स बेसिक पे का थर्टी एट परसेंट आपका डी ए ऐड हो जाता है। तो नियर बाय आपका चौबीस हज़ार के समथिंग आपकी salary बन जाती है आपके ट्रेनिंग पीरियड में। तो आपका ट्रेनिंग पीरियड आपका फिफ्टी नाइन डेज़ का होता है। ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद आप सभी को थ्री डेज़ की छुट्टी दी जाती है। आप अपने नीड के अनुसार, नीड के अकॉर्डिंग छुट्टी लेकर के अपने घर जाते हैं। लाइक वन वीक या टू वीक का आप छुट्टी ले सकते हैं। उसके बाद आप सभी को वहाँ रिपोर्ट करना होता है जहाँ पे आपका मूवमेंट होता है, मीन्स पोस्टिंग होती है। पोस्टिंग जो आपकी पहली वो होती है वो आपकी हाई एटीट्यूड एरिया में होती है, जो ढाई या तीन साल के लिए आपकी पोस्टिंग होती है। अगर हम बात करें पोस्टिंग जब आपकी होती है तो आपका पहले या दूसरे महीने means first and second month आप सबको ओनली बेसिक पे में आपका डी ए ऐड होकर के मिलता है। Because जब तक आपका डेटा ग्रेफ सेंटर पुणे से वहाँ पर नहीं जाता पोस्टिंग एरिया में, आप सबके बेसिक पे में H R A, T A, T P T A और आपका पे अलाउंस नहीं ऐड होकर के मिलता है। तो मे भी आप सभी का लग जाता है वन या टू मंथ आप सबके लग जाते हैं मिनिमम। जब आपका वहाँ पे पहुँच जाता है तो आपके बेसिक पे में आपका D A, H R A, T P T A, pay allowance ये सभी ऐड होकर के मिलने लगता है। अगर हम पे अलाउंस की बात करें तो आपके हाई एटीट्यूड एरिया के अकॉर्डिंग छः से आठ हज़ार रुपये आप सबको मिलते हैं पे अलाउंस के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये हो गया आप सभी का salary का। अगर हम इंक्रीजमेंट की बात करें तो आपका बेसिक पे ईयर में वन बार इंक्रीज होता है, ये थ्री और फोर परसेंट इंक्रीज हो जाता है आप सभी का बेसिक पे का अकॉर्डिंग। और आपका जो डीए है ये ईयर में two times means six six month में आपका थ्री और फोर परसेंट इंक्रीज होता रहता है, ठीक है। तो ये आपका salary इंक्रीजमेंट का था। अगर हम बात करें आप सभी का जो promotion का है तो promotion आप सभी का थोड़ा ढीला ढाला होता है, सेवन और एट ईयर आप सबके लग जाते हैं आपके promotion में, मीन्स सात या आठ साल लग जाते हैं promotion के लिए। जो आपकी Rank होती है मैंने आप सबको बताया ही है, एक सिपाही की मीन्स ओ आर एस Rank होती है, then आपका जे सी ओज़ में जाते हैं, then आप एन सी ओज़ में, और जब promotion होता है तो ऑफिसर्स Rank भी आप सबकी हो हो सकती है, यह promotion के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये रहा आपका promotion का। अगर हम आपकी बात करें life style की तो आप सबकी आप सबको जैसे यहाँ पे ग्रेफ सेंटर में रखा जाएगा बैरक में, मीन्स आप सभी बैरक में रहेंगे, वैसे ही सेम टू सेम वहाँ पे भी बैरक होता है, आप वहाँ रहेंगे। और आप चाहते हैं अपनी फैमिली को वहाँ पे रखना, मीन्स क्वार्टर के लिए अप्लाई करने के लिए, तो आप सभी अप्लीकेशन अप्लाई करेंगे, उसके बाद आप सभी को क्वार्टर भी अप्लीकेबल हो जाता है। तो ये वहाँ पर अप्लीकेबल होता है जहाँ पे सेंसिटिव एरिया नहीं होता, मीन्स बॉर्डर एरियाज़ तो ज़्यादातर सेंसिटिव हो, हो ही होते हैं, बट कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ सेंसिटिव नहीं है, लाइक आपका पुणे ही है, तो आप सभी को क्वार्टर इशू हो जाएगा रहने के लिए, मीन्स फैमिली के साथ में। अगर हम leave की बात करें तो leave में आपका सभी का ई एल होता है, सी एल होता है, एस पी एल होता है और आर एल होता है। तो ये टोटल आप सभी की 93 लीव्स होती हैं जो आप सभी को आराम से मिल जाती हैं, कोई प्रॉब्लम आपकी leave में नहीं होती। और अगर हम leave पे आप सभी घर जाते हैं तो leave में जितने दिन आप सभी घर पे रहते हैं आपका पूरा मीन्स जो आप सबका कैंटीन का खर्च होता है वो आप सबको ऑन अकाउंट मिल जाता है जितने दिन आप सभी घर पे रहते हैं। ये नियर अबाउट 160 के आप आसपास आप सबका इतने रुपए आप सबके आ जाते हैं पर डे के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करें आप सभी का जो हाई एटीट्यूड एरिया का ढाई या तीन साल का मोमेंट होता है, उसके बाद नेक्स्ट जो पोस्टिंग होती है वो कहाँ पर होती है, तो ये आप सभी का प्लेन एरिया में नेक्स्ट पोस्टिंग होती है, जो आप सभी का छः साल के आसपास पोस्टिंग होती है प्लेन एरिया में। देन आप सभी का जो अगली पोस्टिंग होती है वो आप सबकी पोस्टिंग हो जाती है हाई एटीट्यूड एरिया में, बट जो पहली बार पोस्टिंग हुई होती है हाई एटीट्यूड एरिया में उससे थोड़ा लो होता है जो आपकी थर्ड पोस्टिंग होती है। तो ऐसे ही आप सबकी पोस्टिंग होती रहती है, हाई एटीट्यूड देन आपका प्लेन, देन आपका हाई एटीट्यूड, ऐसे ही आप सबका चलता रहता है। तो और सैलरी इंक्रीजमेंट भी ऐसे ही सेम टू सेम होता रहता है। अगर हम आप बात करें जो आप सबका ट्रेनिंग पीरियड का 59 डेज़ जो आपकी ट्रेनिंग होती है, जिनमें आपको बेसिक पे और बेसिक पे में डीए केवल ऐड होता है, तो इसका भी आपका टोटल एचआरए और टीपीटीए पूरा ऐड होकर के आप सबको मिल जाता है जब आपके डॉक्यूमेंट्स ग्रेफ सेंटर से भेजे जाते हैं आपके जहाँ पे पोस्टिंग होती है वहाँ पर। तो आई होप इस वीडियो के ज़रिए मैंने सारे डाउट आउट किए होंगे आप सबके जो nursing assistant job profile related थे, जो आप सबको सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं और आपको जो कैंटीन होती है वो सीएसडी होती है लाइक आर्मी के ही जैसे, और पूरा जो आप सबको कार्ड भी इशू होता है, जो कार्ड इशू होता है जैसे आपको आर्मी में छूट मिलती है, लाइक जो आर्मी के सोल्जर होते हैं वैसे ही सेम टू सेम आपको भी छूट मिलती है फोर्टी या फिफ्टी परसेंट, जैसे आपका ग्रोसरी मीन्स सामान होगा वैसे ही आपको छूट मिलती है। लिक्वर कार्ड मीन्स सब कुछ इशू होता है, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती, ठीक है भाई। और आपका अगर हम वर्क की बात करें तो वर्क आप सभी का जो होता है होता है वो आपका आठ से चार मीन्स जैसे यहाँ पे I am में आप सबने मेडिकल टेस्ट दिया है वैसे ही वहाँ पे भी आपका I am बना होगा, जो प्राथमिक उपचार के लिए ही बना होता है, जिनमें आप सभी का बुखार, जुकाम या ऐसे ही नॉर्मल जिसको हो जाता है उसको आपको आ, नाम और नंबर ऐड करने के बाद आप सबको दे देनी होती है मेडिसिन। अगर हम बात करें आप सबका जैसे प्राथमिक उपचार में और हो जाता है, जैसे चोट वोट लग जाना, तो उसके लिए आप पट्टी वट्टी लाइक ऐसे ही रहता है एकदम नॉर्मल, आपका फर्स्ट एड के लिए ही वहाँ पे बना होता है, जो क्लिनिक टाइप में I am वहाँ पे भी, यहाँ पे जैसे ग्रीफ सेंटर में है वहाँ भी बना होता है। तो ओनली फर्स्ट एड के लिए होता है, कोई और ज़्यादा के लिए नहीं होता है। तो ऐसे ही जगह पे आप सबका मूवमेंट होता है। और अगर वेदर चेंज होता है तो नौ से पाँच भी आपकी ड्यूटी हो जाती है, ऐसे ही आपकी चेंजमेंट हुआ करती है और ड्यूटी में ऑल ओवर कोई प्रॉब्लम्स नहीं होती। अगर हम बात करें, कंपैरिजन करें लेवल मीन्स लेवल वन या सोल्जर की जो भी पोस्टें होती हैं उनमें ऑल ओवर सबसे बेहतरीन आप सबकी जॉब रहती है। ओके, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।